पहनो चप्पल। ऐसे पहनना चप्पल, कैसे पहनना है? कैसे पहनना है? ऐसे पहने। हम्म। हाँ।
हेलो my YouTube family, तो कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। मैं वर्षा अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। तो तो यहाँ पर ना बच्चे आ चुके थे और यहाँ पर देखो माँ जी लगा रही गाँव के पास झाड़ू।
ये तो उसे ही लगे।
तो यहाँ पर ना बच्चे देखो हौदी के पास पर खड़े हैं, हौदी पूरी भरी हुई है पानी की, तो गिरने का डर रहता है। छोटी बच्ची का ज़्यादा डर लगा रहता है क्योंकि एक दो बार वो गिर हुई है, तो इसलिए उसको हम पकड़ने आए थे। तो यहाँ गाय के स्थान को साफ कर रही हूँ माँ जी। तो यहाँ पर हमने कंडों का बिठा लगा दिया है क्योंकि बरसात चालू होने वाली है, तो इसे पन्नी में ढक देंगे और भी कंडे पाथने हैं तो उन्हें भी पाथेंगे।
फैमिली तो कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। तो मैं वर्षा आपका हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो सुबह की जो भी क्लीनिंग थी सारी हो चुकी है और हम नहा धो के भी रेडी हो चुके हैं। तो अब हम बनाएंगे खाना, तो देखते हैं खाने में क्या बनाते हैं। तो चलो हम मिलते हैं आगे की वीडियो में, तो वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा। तो चलते हैं, क्या सोचते हैं क्या बनाएंगे खाना, देखते हैं क्या पड़ा है। तो चलते हैं, चलो खाना बनाने के लिए।
तो सारा काम करके हम आ गए थे यहाँ पर खाना बनाने के लिए कि नहा धोकर। तो यहाँ पर ना हम आग जला रहे हैं, हम आग जलाएंगे पन्नी से, जो बच्चे खाते हैं पॉप्स वगैरह, तो उसी पन्नी का हम इस्तेमाल आग जलाने में करते हैं क्योंकि तेल बहुत कम जलाते हैं। काफ़ी जब अपन पन्नी से और चीज़ों से आग जला लेते हैं तो क्यों तेल को ख़राब करना। तो यहाँ पर ना सब्जियाँ हमने पहले अपने काट ली थी और उसके बाद हमने आग जलाई। तो यहाँ बैंगन बना रहे हैं सब्जी में, तो यह सिंपल सी बैंगन बनाएंगे क्योंकि ये दो चार दिन के पड़े हुए थे, तो सोच रहे थे क्या बनाएं, तो ये पड़े थे तो मिल गए थे। तो प्याज वगैरह हमने सब कुछ पहले ही रेडी कर लिए थे। तो यहाँ पर ना हमने छौंक लगा दिया है। तो यहाँ पर फिर मसाला भी सिक चुका था, तो हमारा जो मसाला डालते हैं धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, इसके बाद हमने बैंगन को भी डाल दिया है और बैंगन को चला के दो तीन मिनट तक ऐसे ही बैंगन को चलाएंगे और उसमें फिर हम पानी ऐड कर देंगे क्योंकि थोड़ी पतली सी सब्ज़ी बनाएंगे ग्रेवी, तो उसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर पानी डालने के बाद हमने इसमें नमक डाल दिया और सब्ज़ी को हमने ढककर रख दी है। तब तक सब्ज़ी बनती है तब तक हम टमाटर काट लेंगे क्योंकि हम बाद में टमाटर को डालेंगे। और क्योंकि कभी-कभी तो हम मसाले में टमाटर सेक लेते हैं, लेकिन आज हम थोड़ा जल्दी पहले काट रहे थे, टमाटर बाद में आए थे, तो इसलिए हमने टमाटर को बाद में डालेंगे। तो टमाटर काट के रख लिए थे। तो फिर इसके बाद हम आटा लग गए गूँथने के लिए, क्योंकि रोटी जब तक सब्जी उबलेगी तब तक हमारा आटा भी गूँथ के तैयार हो जाएगा।
तो यहाँ पर ना हम इतने जल्दी उठते हैं सुबह पाँच बजे से तो तब जाके दस ग्यारह बजे तक काम पूरा हो जाता है, क्योंकि सुबह चाय बनाओ, नाश्ता, पूरा सब सफ़ाई करो तो टाइम काफ़ी वो लग जाता है बच्चों के साथ तो और देरी में देरी होती है और धूप तो आप जानते हैं गर्मी कितनी सारी पड़ रही है, मुझे इतनी गर्मी लग रही है। ऐसा लगता है खाना के बाद तो दोबारा से नहा ले और तो यहाँ पर ना हम आटे को अच्छे पानी डाल डाल के अच्छे से दुमड़ लेंगे और यहाँ पर ना हम दुमड़ के थोड़ा बस उसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे क्योंकि जब तक हमारी सब्ज़ी भी हो गई थी, क्योंकि बैगन जल्दी बन जाते हैं ना तो बैगन हमारे थोड़े उबल गए थे ना तो इसमें हम टमाटर डाल देंगे क्योंकि फिर थोड़ा टमाटर को भी पकने में टाइम लगेगा तो इसके बाद हम बनाएँगे खाना। तो जब तक हमारी सब्ज़ी हुई थी ना, तब तक हमने आटा भी गूँथ के रख लिया था। तो यहाँ पर ना सब्ज़ी हमारी चढ़ी हुई है तो यहाँ पर देखो सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, बैगन और टमाटर की सब्ज़ी। तो यहाँ पर ना हम इसी स्टेप पर हरा धनिया डाल देंगे और यहाँ पर थोड़ा हम ढक देंगे दो पाँच मिनट के लिए, उसके बाद हम नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ पर ना हमारे बच्चे घूम रहे हैं तो ये आ गई थी पास में परेशान करने के लिए।
हाय बोल दो, हाय हाय बोल दो बोल दो हाय।
तो तब तक ना आ गई थी बहाना देने के लिए कहाँ जब कहीं लड़कियों की शादी होती है, जब वो लौट के आती हैं तो यहाँ पर ना कुछ वो लेके आती पपड़ी वगैरह तो सारे गाँव में बांटी जाती हैं, इसलिए वो देने के लिए आए थे तो बच्चे सारे दौड़ गए थे। तो यहाँ पर ना हम रोटी बनाने लगे। तो यहाँ पर ना हम आग आग में इतनी गर्मी लग रही थी, ऐसा लग रहा था कि जल्दी से झटापट खाना बना लें और हवा में चले जाएँ, क्योंकि लाइट भी दो चार दिनों से परेशान कर रही है, लाइट भी ठीक से नहीं आ रही है ना तो थोड़ी परेशानी तो होती है तो कोई बात नहीं। तो पानी का मौसम भी आ रहा है तो तो यहाँ पर ना क्या है ना कि हम आग भी परेशान कर रही थी तो इसको बार बार हम फूकने की सहायता से फूकते हैं। तो कभी कभी तो गैस बना लेते हैं और ये कभी कभी चूल्हा पर, क्योंकि गैस का खाना ना हजम नहीं होता है गाँव के लोगों को ना तो चूल्हा पर ही खाना बनाते हैं, आदत सी पड़ी रहती है। तो वो कहते हैं ना कि कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना चाहिए, क्योंकि अगर हम किसी इंसान के सामने हाथ फैलाएँगे तो वो हंसता ही है इंसान। तो इंसान को कभी दूसरों के साथ तो कभी अपनी कमजोरियाँ नहीं बतानी चाहिए, ना हँसी, क्योंकि लोग तो हंसने को बैठे रहते हैं। और यहाँ ना भगवान के अलावा किसी के साथ हाथ ना जोड़ें, और क्योंकि लोग तो हंसेंगे अगर हम किसी के सामने हाथ जोड़ेंगे, कुछ भी मांगेंगे या कुछ भी तो लोग हँसते ही हैं। अगर भगवान के सामने हाथ जोड़ेंगे तो भगवान हँसते नहीं, उन पे दया आती है और उनकी कृपा भी होती है। तो कभी भी ना किसी के सामने हाथ ना जोड़े, सिर्फ भगवान के सामने ही हाथ फैलाएँ, क्योंकि भगवान के कभी भगवान कभी किसी का निरादर नहीं करते हैं। और यहाँ पर लोगों का तो लोग तो मतलब ही होते हैं, किसी का एक एक दूसरे की कोई सम्मान का भावनाओं का ख्याल नहीं रखते हैं। तो क्या है ना कि माँ जी को ना हमने खाना दे दिया था, तो यहाँ पे माँ जी के साथ ही बच्चे खाना खा रहे हैं। तो या ना तो पास में जो भी आ जाते हैं ना तो हम माँ जी बड़े प्यार से सबको बैठा लेती हैं। और यहाँ पर ना माँ जी के सामने दोनों बच्चियाँ खाना खा लेती हैं। हमारे साथ में तो कम ही खाती हैं, लेकिन उनके सामने बैठकर तो सब लोग खाते। तो यहाँ पर ना हमारे ननद के पैर दुख रहे थे तो वो बोल रही थी हमें दबा दो, तो हमारी बेटी ना उनको पूछ रही हैं। यहाँ पर ना पैरों से दबा रही हैं तो वो चिल्ला रही कि मुझे लग रही है तो पैर कट रहा है। तो यहाँ पर ना ये कपड़े सारे सूख चुके थे तो इनको हम रख देंगे क्योंकि पानी का ऐसे बादल से हो रहे थे, हवा भी चल रही थी, शाम हो चुकी थी। आइसक्रीम वाले आए थे ना तो सारे बच्चों को आइसक्रीम दिला दी थी क्योंकि हमारी आराध्या को तो ना इतनी आइसक्रीम पसंद है, अगर वो एक आइसक्रीम वाला आ जाता है ना तो हम तीन चार पाँच छः आइसक्रीम साथ में ही खा लेती है। तो यहाँ पर ना हमने सबको आइसक्रीम और सब खा रहे हैं। तो यह ना कि हमने फिर शाम को खाने की तैयारी कर ली थी, तो हम आलू की सिंपल सी सब्ज़ी बनाएंगे। तो आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो प्लीज़ अगर हमारी Instagram आईडी को भी फॉलो कर लीजिएगा। हमारी Instagram आईडी की लिंक अबाउट एक्शन में मिल जाएगी आपको, तो वहां जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो हमारी वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिए। आज के लिए इतना ही, अगले दिन फिर मिलेंगे। Bye bye, take care.